Hello everyone, welcome back to my kitchen. तो आज मैं लेके आई हूँ paneer की एक ऐसी recipe जो कि बहुत ही जल्दी बन जाती है, बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता है इसको बनने में और खाने में बहुत ही डिलीशियस है। आप इसे रोटी, नान या फिर चावल के साथ सर्व कर सकते हैं। आप इसे लंच में या फिर डिनर में बना सकते हैं। अगर कोई गेस्ट आ जाए तो ये paneer की उन recipes में से है जो बहुत जल्दी जो है बन जाती है, बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। तो चलिए इसे बनाते हैं। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे लिया है 200 ग्राम paneer, इस तरह से रेक्टेंगल में कटा हुआ या फिर स्क्वायर में कटा हुआ। तो इसको सबसे पहले हम मैरिनेट करेंगे। इसके लिए मैं इसमें डालूँगी एक चौथाई छोटा चम्मच नमक, एक चौथाई छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर और दो चुटकी हल्दी। इसे अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे या फिर टॉस कर लेंगे ताकि ये जो मसाले हैं paneer में अच्छे से कोट हो जाए और paneer में अच्छा सा इसका फ्लेवर आए। इसके बाद इसे हमें 10 मिनट के लिए ढक के मैरिनेट करने के लिए रख देना है। तो 10 मिनट के बाद हम जो है कढ़ाई को गर्म करेंगे और इसमें डालेंगे दो बड़े चम्मच तेल। तेल गर्म हो चुका है तो इसमें मैं डालूँगी paneer के क्यूब्स। इसे हमें फ्राई करना है। paneer को बहुत ज़्यादा फ्राई नहीं करना है। हाई फ्लेम पे हमें 25 से 30 सेकंड के लिए paneer को फ्राई करना है। paneer को बहुत ज़्यादा देर तक फ्राई ना करें, क्योंकि अगर बहुत ज़्यादा देर तक paneer को फ्राई करेंगे तो इससे paneer जो है हमारा चुंगम की तरह हो जाएगा, खाने में जो है ठीक नहीं लगेगा। तो इसलिए बहुत ज़्यादा देर तक paneer को हम फ्राई नहीं करेंगे। तो ये देखिए हमारा जो paneer है फ्राई हो चुका है। इसे मैं जो है एक प्लेट में निकाल लूँगी और इसी ऑयल का यूज़ करूँगी तड़के के लिए। तो सबसे पहले मैं इसमें डालूँगी एक इलायची, दो लौंग और एक इंच दालचीनी का टुकड़ा और एक तेज़पत्ता। इसे 10 सेकंड के लिए सौटे कर लेंगे ताकि ये जो अपना फ्लेवर है रिलीज़ करें, यानी इसका जो फ्लेवर है तेल में अच्छे से आ जाए। और इसके बाद इसमें डालेंगे एक छोटा चम्मच ज़ीरा। इसे भी 10-15 सेकंड के लिए भून लेंगे। और इसके बाद इसमें जाएगा कद्दूकस किया हुआ एक प्याज। आप चाहो तो बारीक काट के डाल सकते हो, मैंने यहाँ पे कद्दूकस किया है। इसे हमें सुनहरा होने तक जो है भून लेना है, यानी गोल्डन ब्राउन होने तक इसे जो हम फ्राई करेंगे मीडियम फ्लेम पे। तो ये देखिए हमारा जो प्याज है लगभग फ्राई हो चुका है। तो इसमें मैं डालूँगी एक tablespoon ginger garlic paste, यानी अदरक लहसुन का पेस्ट।
और इसे भी हम जो है 20-30 सेकंड के लिए फ्राई कर लेंगे। तो ये देखिए 20-30 सेकंड हो चुके हैं। इसके बाद मैंने यहाँ पे डाला है एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर, आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर और इसे 40-50 सेकंड के लिए अच्छे से सौटे कर लेंगे ताकि ये जो धनिया और हल्दी है अपनी कच्ची स्मेल छोड़ दें। और इसके बाद जाएगा टमाटर। मैंने टमाटर को भी कद्दूकस किया है, दो टमाटर लिए मीडियम साइज़ के और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे मसाले में। और अभी मैं इसमें ऐड करूँगी एक छोटा चम्मच रेड चिली पाउडर और स्वाद अनुसार नमक और इसे अच्छे से इसमें मिक्स कर लेंगे और इसे ढक के हमें जो है पकाना है टमाटर को। जब तक टमाटर जो है तेल ना छोड़ दे तब तक। मैं इसे ढक्कन लगा के पकाऊँगी, आप चाहो तो ओपन भी पका सकते हो। इसमें जो है दो से तीन मिनट लगते हैं। तो ये देखिए दो से तीन मिनट हो चुके हैं। मैं ढक्कन हटा के देख रही हूँ तो टमाटर जो है ऑयल छोड़ चुका है। तो इसे एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे, मिला लेंगे। और अभी इसमें जाएगा मलाई। दो बड़े चम्मच मलाई लिए जिसे अच्छे से इस तरह से फेंट लेंगे ताकि मलाई जो है फटे नहीं। ये घर की मलाई है, यानी जो दूध होता है, दूध के ऊपर जो मलाई जमती है वो मैंने ली है यहाँ पे, घर की बनी हुई मलाई है ये। और इसे हमें हाई फ्लेम पे अच्छे से जो है भून लेना है ताकि मलाई जो है फटे नहीं। एक चीज़ का ध्यान रखें, मलाई को जो है फेंट के आप इसमें डालें और उसके बाद हाई फ्लेम पे कंटिन्यूसली इस तरह से चलाते रहें ताकि मलाई जो है फटे नहीं। और एक छोटा चम्मच डालेंगे कसूरी मेथी, इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है paneer में। तो इसे मैं कंटिन्यूसली एक दो मिनट चलाती रहूँगी ताकि जो ये मलाई है अच्छे से टमाटर में घुल मिल जाए। तो ये देखिए मलाई अच्छे से जो है इसमें घुल मिल गई। अब अभी हमें जो है इसमें पानी ऐड करना है। पानी हमें उतना ऐड करना है जितना हमको जो है paneer की ग्रेवी रखनी है। अगर आपको थोड़ा ड्राई रखना है तो कम पानी ऐड करें, अगर आपको थोड़ा सा जो है मतलब ग्रेवी वाला रखना है तो थोड़ा ज़्यादा पानी ऐड करें। मैंने यहाँ पे जो है टू फिफ्टी एम एल पानी ऐड किया, यानी ढाई सौ एम एल पानी इसमें ऐड किया है। तो इस, इसे जो है मैं अच्छे से मिक्स कर लूँगी, थोड़ा सा पानी और ऐड कर लूँगी, इसे अच्छे से मिला लूँगी और इसे ढक के हमें कम से कम दो से तीन मिनट के लिए पकाना है। यानी जब तक जो ये मलाई है, हमने जिसमें मलाई डाली है वो अपना घी ना छोड़ दे तब तक।
तो ये देखिए, आप देख सकते हो जो मलाई है वो घी छोड़ चुकी है, यानी टमाटर मलाई का जो मिक्सचर है वो अच्छे से जो है पक चुका है। ऑयल जो है सेपरेट हो चुका है, घी सेपरेट हो चुका है। तो अभी हम इसमें डालेंगे paneer जो हमने फ्राई करके रखे थे वो, और इसे भी अच्छे से इस ग्रेवी में मिक्स कर लेंगे। और इसमें जाएगा अब एक छोटा चम्मच गरम मसाला और इसे भी अच्छे से मिला लेंगे। और इसके बाद हम इसे ढक के कम से कम दो मिनट और पकाएँगे, दो से तीन मिनट तक, ताकि जो जितना भी ये मसाला वगैरह है, ग्रेवी है, ये paneer थोड़ा बहुत सोख ले अच्छे से। तो ये देखिए, दो से तीन मिनट हो चुके हैं तो लिड हटाएँगे। तो आप देख सकते हो हमारा जो paneer है बिल्कुल तैयार है, तेल भी ऊपर आ चुका है, यानी अलग हो चुका है और बहुत अच्छे से जो है तैयार बन के तैयार हुआ है। देखने में भी अच्छा लग रहा है और खाने में तो बहुत ही टेस्टी है। इसके बाद गार्निश करेंगे हरे धनिए से और इसे जो है दो से तीन मिनट के लिए ढक के रखेंगे ताकि जो है अच्छे से paneer में अच्छी सी खुशबू आ जाए सारे मसालों की। और उसके बाद गर्मा गर्म सर्व करेंगे रोटी के साथ, नान के साथ या फिर राइस के साथ, जो भी आप चाहो। तो ये देखिए हमारा paneer बिल्कुल बन के तैयार है, यानी paneer masala मसाला paneer. अगर आपको ये recipe अच्छी लगी हो तो प्लीज़ ज़रूर ट्राई करें घर पे और फीडबैक ज़रूर दें। और वीडियो अच्छी लगी हो तो Like कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिएगा। तो मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, टिल then bye.